आपको अपने स्कूल के दिन याद हैं और कुछ लोग अभी भी स्कूल में they know कि जब लेक्चर हो रहा होता है आप फ़ौरन फ़ौरन लिख रहे होते हैं, ठीक है, और जिस चीज़ पे आप लिख रहे होते हैं उसे बोला जाता है नोटबुक। और आप हूबहू वही अल्फाज को कॉपी करके नहीं लिख रहे होते, आप अपनी शॉर्ट हैंड में लिख रहे होते हैं। ऐसे ही है जैसे अभी मैं देख रहा हूँ कि जवेरिया यहाँ पे लेक्चर को बड़ी एक्टिवली नोट डाउन कर रही हैं, हमारे पास एहसन भाई भी हैं and there are many other people जो नोट डाउन करते हैं। मेरी भी अपनी यही आदत है, मैं अगर लेक्चर में बैठ के नोट ना करूँ तो मुझे नींद आ जाती है, तो मेरा ये वाला मसला भी है, दूसरी साइड पे मुझे नोट भी करना होता है। अब यही चीज़ हम अगर python का सिर्फ code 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 लिखते जाएंगे तो क्या मज़ा आएगा? कोड को बताएगा कौन के कोड में है क्या? उस वजह से कोड के साथ ये कोड का एक खाना आ गया, इससे पहले या बाद में, ये by the way machine learning algorithm है, ये दिल आ जाते हैं इससे, ये बाकी काम भी होते हैं। खैर, तो कोड जो आ रहा है, कोड के खाने से ऊपर आप मार्कडाउन का और नीचे भी मार्कडाउन का या अदर लैंग्वेजेस का खाना अगर रख दें, then you can describe that function of code, ठीक है। और उस काम के लिए जो चीज़ें यूज़ हम करते हैं उनको बोला जाता है Jupyter notebook. And Jupyter notebook के लिए ये वाला साइन बनता है। Why I am going to show you now, ठीक है। पार्ट टाइम जादूगर भी है ਤੁਹਾਡਾ बाबा। सो <laughs> यहाँ पे jupyter notebook के अंदर हम देखते हैं कि क्या होती हैं jupyter notebooks. बेसिकली जुपिटर का नाम ये दूसरा जुपिटर नहीं है जो जुपिटर एक से आ रहा है, this is different Jupyter notebooks. और ये पाइनियर थे नोटबुक्स में कोडिंग लिखवाने के लिए। ये बहुत बड़ा इनकलाब था नोटिंग नोटबुक्स के अंदर, खासतौर पे data science के अंदर, ठीक है। पहले सिर्फ python की फाइल बनती थी, जो आपने पिछले लेक्चर्स में भी देखा होगा, सिर्फ स्क्रिप्ट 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 लिखा गया था एंड that's it. लेकिन jupyter notebooks आई, उनकी एक्सटेंशन है dot I P Y N B. जैसे वीडियो की होती है dot M P four, dot P N G होती है आपकी तस्वीरों की, डॉट जेपैग होती है तस्वीरों की, मतलब डॉट के साथ हर फाइल के एंड पे जो चीज़ लिखी जाए वो उसकी एक्सटेंशन होती है। किसी भी फाइल की जब extension dot I P Y N B होगी ना, यानी कि आई python नोटबुक, सही है, आई python नोटबुक। सो ये है क्या? पहले हम पढ़ते हैं कि जी python की डॉट पाई फाइल क्या थी और उसमें क्या ऐसा इनकलाब आ गया कि हमारे पास jupyter notebook आ। डॉट पाई फाइल हुआ करती थी जिसपे python लिखा जाता था स्क्रिप्ट। ये प्लेन टेक्स्ट फॉर्मेट थी, बिल्कुल plain text format, nothing more than that, ठीक है। और इस और इस नोटबुक के अंदर इस, इस python की फाइल का यूज़ ये था कि आप प्लेन टेक्स्ट में इसको लिखते थे, फिर python से इसे रन करवाते थे, यानी कि जैसे एक टेक्स्ट फाइल होती है ना वैसी फाइल थी, लेकिन डॉट पी वाई के साथ एंड हो रही थी, ठीक है। एंड then Ideal for writing script modules and packages that can be imported और एग्जीक्यूटेड। ये बेसिकली वो लोग यूज़ करते हैं जो पैकेजेस या लाइब्रेरीज हमें बना के देते हैं, या जिन्होंने मल्टीपल चंक्स ऑफ कोड को यानी हाई लेवल प्रोग्रामिंग करनी होती है, मतलब बड़े लेवल पे, वो लोग इसे यूज़ करते हैं। बेसिकली जो चीज़ों को डेवलप कर रहे होते हैं, खासतौर पे वो लोग जिन्होंने ऐप्स बनानी है, वेबसाइट्स बनानी है, वेब ऐप डेवलपमेंट करनी है, दोज काइंड ऑफ पीपल। इनकी एग्जीक्यूशन कैसे होती है? ये start to finish using Python interpreter, एक ही गो में पूरी फाइल में जितना कोड लिखा है सारे का सारा चलेगा ए टू जी। ठीक है, बात याद रखिएगा, यानी कि आप चूज करके एक लाइन ऑफ कोड को नहीं रन कर सकते, you have to run the complete code. बात पॉइंट नोट कीजिएगा। Can be executed in any environment where Python is installed. Miniconda वाला लेक्चर जिसने सुना है दे कैन अंडरस्टैंड कि यहाँ पे क्या चल रहा है। जिन्होंने नहीं सुना पिछला लेक्चर उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि उसको सुने, देन यू विल अंडरस्टैंड कि इन्वायरमेंट डिफरेंट बन जाते हैं। एडवांटेजेस क्या थे? लाइट वेट है, सिंपल है, ईजी टू मैनेज है with version control system, suitable for building application and libraries, जो मैंने आपको पहले बता दिया। इसकी लिमिटेशन क्या है आप सुनिएगा। This lacks built in support for rich media और इनलाइन आउटपुट्स, यानी कि ये वो वाली फाइल नहीं है कि आप एक लाइन लिखें उसकी आउटपुट फ़ौरन आ जाए, फिर अगली लाइन लिखें फिर उसकी आउटपुट आ जाए, फिर अगली लाइन लिखें फिर उसकी आउटपुट आ जाए। ठीक है, सो यहाँ पे हमें क्या करना था, ये सारी चीज़ें यहाँ पे इस तरीके से लिखनी है कि रिच मीडिया और इनलाइन टेक्स्ट भी आ जाए, जो यहाँ पे इसकी फंक्शनैलिटी नहीं है। This was less interactive, not ideal for exploratory analysis, तो ये इसकी लिमिटेशन थी। देन आई जी हमारे पास jupyter notebook. Jupyter notebook ने क्या किया, ये जेसॉन फॉर्मेटेड होती है, लेकिन जेसॉन क्या है इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। I am just going to tell you कि इसका डिज़ाइन ऐसा था कि आप एक लाइन ऑफ कोड को रन करें, उसकी आउटपुट फ़ौरन से नीचे ही आ जाए। प्लॉट बनाया एक लाइन ऑफ कोड में, वो उसकी आउटपुट आ गई, फिर उससे आगे वहीं से स्टार्ट कर लें, फिर उससे आगे, फिर उससे आगे, फिर उससे आगे। सो आपके पास कोड्स के बॉक्स होते हैं, कोड्स के चंक्स होते हैं, ठीक है, और उन चंक्स के अंदर आपके jupyter notebook होती है या डिफरेंट किस्म की आईडीज या इन्वायरमेंट उसे रन कर देते हैं। ठीक है, this is highly interactive, immediate feedback आपको आ जाता है कोड एग्जीक्यूशन का, और इसके लिए रिच मीडिया यानी कि images, plots, videos and markdown text within the file ही आपको शो होता है, जो पाइप डॉट पाई फाइल में नहीं था। And then this is excellent for demonstration, tutorials and exploratory data analysis, यानी कि डेटा साइंटिस्ट के लिए एक जन्नत काइंड ऑफ सीन है। अगर आप Python को बनाएं, दूसरी विंडो खोलें, तीसरी खोलें, चौथी खोलें, तो उससे बेहतर है एक ही फाइल में सब कुछ। एंड देन इसकी एक और लिमिटेशन है, not ideal for producing code और बिल्डिंग एप्लीकेशन। ये एप्लीकेशन बनाने के लिए नहीं है, keep in mind. And then version control system can be cumbersome, cumbersome, not cumbersome, cumbersome due to embedded output and JSON format. इसमें वर्जन कंट्रोल सिस्टम थोड़ा सा गड़बड़ कर जाता है, लेकिन वो उसका भी हमारे पास कंट्रोल है। And then there are many limitations coming up, और लोग उनको ओवरकम कर रहे हैं। तीन मेजर जो हमारे पास jupyter notebook को चलाने वाले, आ, मैं कह देता हूँ कि इदारे कह लें या आप नाम ले लें, उनमें सबसे पहला जुपिटर लैब है या जुपिटर हब है। सेकंड आपके पास गूगल कोलैब, थर्ड आपके पास जो है वो बेसिकली वी एस कोड है जिसको हम यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। सो वी एस कोड हम यूज़ कर रहे हैं, बाकी जो है वो हमारे पास दो और हैं, जुपिटर हब और गूगल कोलैब। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास ऑफ कोर्स कैगल नोटबुक भी है, एवरी नोट भी है, and there are many other applications जो jupyter notebook को ही रन करती हैं, ठीक है। अब मैं आपको बता के भी दिखाऊंगा कि jupyter notebook क्या होती है। सो, इसकी एक्सटेंशन डॉट पाई होती है सिंपल फाइल की, इसकी dot I, I P Y N B यानी कि आई पाई एन बी, ठीक है। फॉर्मेट प्लेन टेक्स्ट है, यहाँ पे जेसॉन है, इंटरेक्टिव है ये, ये इंटरेक्टिव नहीं है। ये होल स्क्रिप्ट को शुरू से एंड तक स्टार्ट करती है, ये बीच बीच में भी आप जितना चाहें उतना रन कर सकते हैं। ये लिमिटेड है इंटरेक्टिवली के लिए, ये हाई इंटली इंटरेक्टिव है and you can use multiple languages inside one notebook. एक ही नोटबुक के अंदर आप मल्टीपल लैंग्वेजेस को यूज़ कर सकते हैं। एंड देन फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पे आई डी ई सपोर्ट देखें तो यहाँ पे आई डी ई हो ना हो तो आप इसको रन भी कर सकते हैं। सिंपल python की फाइल सिंपल आई डी ई के बगैर भी रन की जा सकती है और उनके साथ भी। यहाँ पे आपको आई डी ई की मस्ट ज़रूरत है, ये आई डी ई के बगैर रन नहीं होती, you can not view that file. और यहाँ पे ओनली कोड होता है, यहाँ पे code, formatted text, markdown, images, equations, rich media outputs होती हैं, ठीक है। So you should know this. And then some other things, sharing के लिए ये वाली जो है एज स्क्रिप्ट के तौर पे होती है, यहाँ पे मिलके भी आप काम कर सकते हैं using markdown language and some other formats. Export आप यहाँ पे कोई इसको एक्सपोर्ट नहीं कर सकते, इसको आप H T M L, P D F, markdown, py script सभी के अंदर एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि आप पूरी की पूरी किताब लिख के यहाँ से पब्लिश कर सकते हैं। I am just saying if you want to do, क्योंकि नोटबुक समझ रहे हैं ना बात को। Then you have embedded media, इसके अंदर इमेजेस होती हैं, अगेन वही चीज़। लर्निंग कर्व, यहाँ पे आपको अच्छा खासा नॉलेज चाहिए होता है, यहाँ पे बिगिनर फ्रेंडली है, बहुत आसानी से समझ आ जाती है। एग्जीक्यूशन, ये python एक टर्मिनल के अंदर चलता है, यहाँ पे आप सिंपल वन बाय वन कोड को रन कर सकते हैं। एंड देन डिपेंडेंसी मैनेजमेंट, यहाँ पे आपको इन्वायरमेंट नहीं बनाना पड़ता, सिंपल वर्चुअल इन्वायरमेंट अगर आपके पास है उसे रन कर देते हैं। यहाँ पे आपके पास कर्नल्स की बेस पे चीज़ें चलती हैं। आई विल शो यू किस तरीके से चलेंगी and then we will understand easily कि क्या होती है नोटबुक। देन कोलेबोरेशन में चलें तो यहाँ पे कोड कोलेबोरेशन के मेथड डिफरेंट होते हैं, यहाँ पे डिफरेंट होंगे, ठीक है। सो परफॉर्मेंस के हिसाब से ये फास्टर होती है, ये स्लाइटली ओवर, ओवर ड्यू कर देती है काम को। क्यों? क्योंकि इसमें रिच मीडिया टेक्स्ट है, वीडियो भी आनी है, इमेजेस भी आनी है, फॉर्मेटिंग भी आनी है, बाकी काम भी आने हैं। यहाँ पे कमेंटिंग एंड डॉक्यूमेंटेशन आप हैशटैग के साथ करते हैं, यहाँ पे आप मार्कडाउन के साथ करते हैं, ठीक है। So these are few things जो आपको पता होनी चाहिए। अब आपको एक चीज़ बड़ा क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि कब कौन सी फाइल की टाइप यूज़ करनी है, डॉट पाई या डॉट आई पाई एन बी, ठीक है।
पाई तब यूज़ करनी है जब आप एप्लीकेशन बना रहे हैं। अगेन मैं इस वजह से रिपीट कर रहा हूँ ताकि आपको चीज़ें याद हो जाएं। Writing script that need to be run from the command line और शेड्यूल टास्क। जब आप बड़े बड़े बिग डेटा एनालिसिस कर रहे होते हैं from high performance cloud computers, तब आप ये वाली फाइल बनाते हैं, ठीक है। You require better performance and efficiency, तब आप ये वाली फाइल बनाते हैं। मेंटेनिंग कोड, तब आप ये वाली फाइल बनाते हैं डॉट पाई की। अब I P Y N B क्या होती है? Performing data analysis, visualization and machine learning task, यानी कि data science के जितने काम है सारे इस पे हो जाएंगे, सही है। देन टीचिंग और learning Python and programming concept, of course हम इसे यूज़ करने वाले हैं। Sharing interactive, interactive code with explanation and outputs, हम इसी को यूज़ करेंगे। Prototyping and experimenting with code snippets, उसको ही यूज़ करेंगे। अब jupyter notebooks कदरे बेहतर क्यों हैं, उसके लिए ये मेरे पास ग्यारह पॉइंट एजेंडा है जिसको आपके सामने रखूंगा, एंड then हम एक्सपेरिमेंट करेंगे कि jupyter notebook कैसी होती हैं। ये इंटरेक्टिव होती हैं, इनलाइन डेटा विजुअलाइजेशन इस वजह से बेटर है। डॉक्यूमेंटेशन एंड नैरेटिव आप लिख सकते हैं मार्कडाउन के साथ, हेडिंग दे के, बोल्ड करके, आप इटैलिसाइज करके, कलर चेंज करके, एच टी एम एल के कोड लिख के, जैसे एच टी एम एल लैंग्वेज होती है। And then reproduce and sharing आसान है, सेल्फ कंटेन्ड डॉक्यूमेंट होता है, इसी के अंदर सब कुछ है। एक्सपोर्ट ऑप्शंस हैं आपके पास। ये कुछ कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म है जिनके ऊपर आप शेयर भी कर सकते हैं, मिल के एक ही नोटबुक पे मल्टीपल लोग काम कर सकते हैं, जिसमें गूगल कोलैब है, बाइंडर है, बिंडर भी इसे कहते हैं, एवरी नोट है, जुपिटर हब है। एजुकेशनल बेनिफिट्स के लिए ईजी है, ईडीए के लिए ईजी है, मल्टीपल लैंग्वेजेस को सपोर्ट करती है, बिग डेटा, एक्सटेंसिव विजिट्स हैं, प्रेजेंटेशन कैपेबिलिटी, आप इसे स्लाइड शो भी बना सकते हैं सिंपली, ठीक है, अगर आपको पता हो कैसे बनानी है। And then much more to learn, जब आप प्रैक्टिस करेंगे you will see these capabilities. ये हैं जी दो किस्म की फाइल्स, ख़ासतौर पे jupyter notebooks हमारी फेवरेट फाइल है, इसको याद रखिएगा। jupyter notebook होती क्या है और इसको किस तरीके से आपने अंडरस्टैंड करना है, कैसे बनती है। अब उसके लिए मैं आपको डायरेक्टली वेब, अ, जो हमारी, अ, स्क्रीन है उस पर ले जाता हूँ, and then it will be easier for you to understand. यहाँ पे डे थ्री के अंदर ये Jupyter notebook files for data scientist, ये मैंने सेवन मिनट थर्टी टू सेकेंड्स की ये वीडियो अपलोड कर दी है। You can see that there on our L M S system. और ये बहत्तर मिनट की, ये दोनों वीडियो ज़रूरी हैं इन ऑर्डर टू अंडरस्टैंड कि jupyter notebook कैसे यूज़ करनी है, ठीक है। और हमारी अगली क्लास से पहले पहले आपने इसको ज़रूर अंडरस्टैंड करना है। और अभी इस jupyter notebook वाली वीडियो को मैंने अनलिस्ट किया हुआ था, अभी इसको मैं लाइव पब्लिश कर रहा हूँ। आप हमारे चैनल के ऊपर जाके, यूट्यूब के ऊपर भी जाके इसको देख सकते हैं। अगर आप यहाँ पे लिखें Jupyter notebook Codanics, let's see हमारे पास आती है कि नहीं। यूट्यूब भी लिख देते हैं साथ।
अक्सर औकात सर्च नहीं होती चीज़ें, नहीं हुआ। सो यूट्यूब जाते हैं, यूट्यूब codanics, ये आ गया हमारा चैनल, ये हम लाइव जा रहे हैं साथ साथ। और वीडियोस में जाने के बाद ये यहाँ पे आपको लेटेस्ट यहाँ पे Jupyter notebook, let me see, should be there, ये आ गई है, ठीक है। इट टुक सम टाइम, तो यहाँ पे आ गई है। इसमें मैंने अच्छे खासे ना गोल गोल ग्लासेस पहने हुए हैं और, अ, मतलब आंखों में ना ज़रा दर्द थी, इस वजह से वो पहने हुए हैं। अभी ना समझिएगा कि फैशन किया हुआ है, फैशन करना हो तो यहाँ पे भी कर सकता हूँ, but that was the thing. So आप इस वीडियो को देखेंगे, इक्यावन सेकंड्स पहले ओपन हो गई है and you can see that. मैं इसका लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा later on, and then you can find, right जी। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा jupyter notebooks क्या हैं। इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है, सो इस लेक्चर को स्किप ना कीजिएगा।